प्याज के भाव में तेजी दिखनी फिर से शुरू हो चुकी है। तो कितने तक की तेजी फिलहाल मंडियों में देखने को मिली है और किस मंडी में प्याज का भाव आगे पचास रुपए को पार कर गया है और कैसा रह सकता है बाजार, जानेंगे प्याज का बाजार भाव और इसकी तेजी मंदी रिपोर्ट। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी। आज है अट्ठाईस अक्टूबर और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। प्याज की मंडियां पिछले एक हफ्ते से लगातार बंद चली आ रही थी। अब बहुत सारी मंडी खुल चुकी है, लेकिन नासिक की लासलगांव, पीपल गांव समेत कुछ बड़ी मंडियां सोमवार से खुलेगी। मंडियां जब बंद हुई तब जितनी उम्मीद लगाई जा रही थी उसकी तुलना में आवक काफी कम देखने को मिली थी, जिस कारण सामने के बाजार में भी आवक कम देखने को मिली। साउथ में बेंगलोर की फसल खराब होने के बाद से महाराष्ट्र की प्याज की डिमांड अधिक देखने को मिल रही थी, जो कि अब एकदम चरम पर पहुंच चुकी है। डिमांड में लगातार तेजी होने के बाद से प्याज का भाव भी तेजी के साथ कारोबार करता हुआ दिख रहा है, जिसका असर ये है कि चेन्नई के बाजार में आज एक्स्ट्रा सुपर और सुपर क्वालिटी की प्याज तीस रुपए से लेकर पैंतीस रुपए तक बिकती हुई नजर आई है, यानी लगभग पांच रुपए की तेजी देखने को मिल रही है। यही हाल निर्यात की का भी है। दुबई के बाजार में अच्छी क्वालिटी के प्याज पचास रुपए से लेकर साठ रुपए तक के भाव पर बिकता हुआ दिखा है। वहीं श्रीलंका में भी भाव पचास रुपए को टच कर चुका है और बांग्लादेश में भी पचास रुपए किलो के आसपास बाजार जाता हुआ दिख रहा है। साउथ और एक्सपोर्ट में नासिक की सुपर क्वालिटी ही जाती है, जिसका मतलब ये है कि फिलहाल सुपर क्वालिटी की प्याज की डिमांड काफ़ी अधिक बनी हुई है और अगले एक महीने तक इसकी डिमांड लगातार अच्छी बनी रहेगी। जिस मंडियों में हल्की क्वालिटी प्याज की सप्लाई की जाती है वहां पर अभी तक तेजी देखने को तो नहीं मिली है, लेकिन अगले हफ्ते के बाद से इसमें भी तेजी दिखने को मिल सकती है। नाफेड द्वारा लगभग प्याज निकल चुका गया है और अब बीस रुप-, बीस से तीस प्रतिशत तक ही अच्छी प्याज उनके पास बची है। अगले हफ्ते से बिहार, बंगाल, उत्तर प्रदेश में भी प्याज की डिमांड अच्छी बनती हुई दिखेगी, क्योंकि अभी छठ पूजा के कारण अधिकतर मंडियां बंद रहती है और बिक्री भी कम रहती है। कुल मिलाकर बात करें तो आने के वाले समय में प्याज के भाव में तेजी रहने की उम्मीद लगाई जा रही है। अब बात करते हैं भाव की, तो पुणे प्याज मंडी में एक दो लॉट सत्ताईस सौ तक बिकी, तो वहीं एवरेज की बात करें तो वो बाईस सौ से लेकर पच्चीस सौ तक रहा। मध्य प्रदेश में जहां सुपर क्वालिटी बाईस रुपए से लेकर छब्बीस रुपए तक के भाव पर बिकता हुआ दिखा, वहीं एवरेज क्वालिटी सत्रह रुपए से लेकर इक्कीस रुपए तक के भाव पर ट्रेड कर रहा। दूसरे राज्यों की बात करें तो साउथ की मंडियों में तीन हजार से लेकर पैंतीस सौ तक देखने को मिल रही, वहीं मीडियम साइज के प्याज पच्चीस सौ से लेकर तीन हजार तक देखने को मिल रहा। बिहार की मंडियों में जहां अच्छी क्वालिटी की प्याज दो हजार से लेकर बाईस सौ तक बिकता हुआ नजर आया, वहीं बंगाल की मंडियों में इक्कीस सौ से लेकर तेईस सौ तक का भाव देखने को मिल रहा। दिल्ली आजादपुर मंडी में नासिक और पुणे प्याज के पच्चीस सौ से लेकर तीन हजार तक सुपर क्वालिटी के प्याज बिकता हुआ दिखा, वहीं मध्य प्रदेश के प्याज दो हजार से लेकर पच्चीस सौ तक के भाव पर आज बाजार खुला है। आगे कुछ भी रिपोर्ट निकल कर आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।